हमारा देश है यहां से कब जाओगे पाखंडी हो अजारों वर्स हो गए अब भी पलते रहों गे मनुस्मर्ति लाएंगे मनुस्मर्ति में क्या था यह बाबा जासे पाखंडी खुले के ते गूमरें इने जेल में होना चाहिए हिंदू को नहीं हिस देश में हिंदू तो बांदोलन होते हैं, पाकिस्तानी बता देंगे, हलाला की पेदाईस बता देंगे, यह भूतनी के मुझे बताएंगे हलाला की पेदाईस, लोक सुले तो उसके कानों में सीशा डाल देते थे, कि जिसमें हनाज पेदा करता है, मैं बारु दुगाना चालू कर दिया ना, और य अभी हमारे साथ मौजूद है नंदा भाई लिखाता है कि बाई एक इतने बड़े लीडर के उपर हैं जिसे पूरी देश में लोग चाहते हों जानते हों प्यार करते हों उस आदमी पर हमला हो रहा है तो कहीं ना कहीं एक सुनियोजित धंग से कोई बदमास टाइप के लोग हैं उपद्रवी लोग हैं जो चंसिकर राम है कि यहां पे जो हैं वहां पर सुरक्षा बहुत दिया जाता है और बात करते हैं कि यहां पर गुंडा गिर्दी नहीं चलता है जला दि गई तो यह नहाए थोड़ी है यह सुरक्षा है किया जो कहते थ ahí बैटी बचाओ बती पलाओ की बात करते थे रहा जोनारा देते थे आज हुन्होंने क्या आप हो रहा और EBM सब मैनेज है सब जानते हैं पक्ष और विपक्ष सब मिले हुएं चाहा कांग्रेस हो चाहें ये हो सब एक ही सोच के लोग हैं और कांग्रेस की देने के भाई RSS कांग्रेस ने बनाई ठीक है और RSS ने जंसंग बनाया भारते जंता पार्टी बनाई ये सब एक ताली के चट्टे बटे हैं इससे को परगनी पढ़ने वाला यही कांग्रेस EBM लेके आई थी यही कांग्रेस मंदिर का ताला तुड़वाती है और फिसी पर अंदोलन होते हैं इस हम मिले जुले ये नहीं चाहते कि जो भारत वासी जो है जो भारत का रहने वाला है जो यह सोच लीजिए कि भारतिय समाज का भला हो जाए कभी नहीं हो रहा यह लोक तंत्र को खतम करने की सोच है और सविधान पर कुठारा गाज चल रहा है जिस तरीके से सविधान को तोला मरोला जा रहा है उसका कई कुछ सुनवाई नहीं है और तो जैसे सविधान बदलने क गगी बाते चलनी एं, हिंदू राष्ट जैसे मुद्दे उठाय जा रहे हैं पाक अंडियों के दुवारा जबकि हिंदू राष्ट जो है, labda sh ayon a subconscious इस देश में? भाई 85% तो दली तोई पिछणे हैं, फिर मुसलिम है, हिसाई है, बोदिष्ट है, पार्ची है, जैन है, तो फिर हिंदु कौन है? पूछो मूरकों से, कहा हिंदु कोन है? किसको हिंदु कह रहे हैं? समझे नहीं? तो हिंदु तो है सो यह नहीं, जैसे पहले खालिस्तान के नाम पे, खाल्सा के नाम पे खालिस्तान राष्ट की मांग उठती थी, तो लोगोंने का यि हूख अग्रॉबादी भात करें तो वही गुरबादी आतंगबादी है, इतने दूर से लोग जा रहे हैं उतने दूर उनसे मिलने के लिए एक नित्यानन्द भी था नित्य नए दिन रोज बलतकार करता था वो भी केलासा बना के विदेश में चला गया आंका पैसा लेके लूटके पैसे का कर देते हैं धपा और वहीं बैठ जाते हैं बनके पपाओ यह पता है तुम्हें वहां केलासा एक राष्ट बना के बैठ गया हो यह देश का लूटके पैसा ले गया है उसको कैसे देखो गया तो देश को लुटे रहे हैं जितने पाखंडी है डोंगी है धरम मजब के नाम पर जो आतंगबाद मचा रखाए देश के अंदर समझे नहीं इस देश सविधान से चलता है बिज्ञान से चलता है तारिकिक बातों का कोई महत तुनी रहा मैं जो खुद भारत के तरंगे को जलाते रहे इनाना जी देश मुग जैसे हैं उनको भारत रतन देते हैं भारत रतन ऐसों को दिया जाना चाहिए बारत रतन दिया जाना चाहिए को दसरत्मां जी को ऐसे लोगों को भारत रतन मिलना चाहिए यह थोड़ी पाखंडी और उनने बहूत मेहनत किये इस राष्ट को बनाने के लिए और जो इसमें आए है stitches जो शाहनाती थे जो विदेश से आए हाँ के इस भारत के आस तक नहीं हो आज जारों बरसों से इस भारत का आ रहे हैं इस भारत का खा रहे हैं भारत की दया-दान दच्चना पे पल रहे हैं अज तक समझे नहीं वो इस भारत के नहीं है भारत के साथ गद्दारी कर रहे हैं भारत बासियों के साथ गद्दारी कर रहे हैं समझे नहीं उनकी खेती जमीने चीनने का सड्यंत कर रहे हैं उनके ही सविदान को समझे उनके यह अधिकार को खतम करने का काम करने सड़यंत्र है समझे नहीं इस से देश आगे बरने वाला नहीं है जब तक भारत बासी नहीं जगेगा तो अपने अधिकार और नयाएकों कहीं भी इपने बचा नहीं सकता नहीं तो इस तरीके से करते सभब लेंगे करूंपर हमला हुआ है के सोसेट बंचित भारतियों के अवाज उठाए जो वह अव्यक्ती बेटी के साथ कड़ा हो शिंदूराश्ट में क्या करेंगे, क्या है इनका सभिधान, क्या है मसोधा, ये बताएं हमें, सभिधान यही है, मनुबादी, मनुस्मर्ती लाएंगे, मनुस्मर्ती में क्या था, महिलाओं को जीने का अधिकार नहीं था, पढ़ने का अधिकार नहीं था, समझे, महिलाओं क उसके कानों में सीशा डाल देते थे, कोई किसी ना मंत्र पर दिया तो उसकी जवान कार देते थे, तो यह अधिकार हैं जिए, यहां तो अभी वक्ती की आजादी दी, हमारे सविधान ने तो बोलने पे, चलने पे, सुनने पे, सब को खदम करना चाहते हैं, जीना आधिकार इनके भारत इनका है, इनने सलन दिये हमने, और वो वक्ताने वाला इन विदेसियों को भारत चोड़ के भागना पड़ेगा, समझे नहीं, यह धरम भारतियों का नहीं है, भारतियों के सब कुछ है, जो भी देस के अंदर जो है, यह विदेसी लोग आके यहां पाखंड जाके लोगों को मूर्क बना रहे हैं समझे नहीं इन्होंने अफीम चटा रखी है धरम और पाखंड के नाम पे इससे जिद दिन जागरुक हो जाएगा न भारतिय समाज ये भारत छोड़के भागेंगे पाखंडी ढोंगी समझे नहीं और एक जनाएगा ऐसा उनसे मिलने के आपके चैनल पर तो लोग कहेंगा रहे है क्या पतिजनक डिप्डी कर दी है अभी इस्तितिय मानसिक्ता ऐसी बना दिये लोगों ने पाखंड में भाई बच्चे हो रहे किसी को कोई मा है या किसी की सास ही है अब उसकी बहु जो प्रेंग्नेंट हो जाती है तो पता है क्य मेहनत करी कुछ भी करा है उसके खांदान परिवार को चलाने का काम किया और क्रपा कौन कर दी भगवान सिंग कर गया क्रपा आप मुझे बताओ तो इसे पाखंड से क्या होगा अगर ऐसे क्रपा होनी तो भाई साधी विया क्यों करें उनके क्रपाई करते रहते समझे कोई कान से पैदा होता कोई नाक से पैदा होता कोई अतेली पैदा होता कोई चांद में पैदा हो जाता है ऐसे क्रपा करते रहते तो इनकी क्रपा इनके घर में ही सही है अपने घर में रखे है जी क्रपा बारत पासी सब जानते है मेहनत करते हैं केती बारी करते हैं एक किसान है जिस जमीन का सीना फाल के ना, जो भारते समाज्ज अनाज पैदा करता है, और कर खे किरांती पे हो गया, उसी जगे हल की जगे किसे नहीं ऐसा चला दिया, कि इसमें अनाज पैदा करता हैं, बारू दुगाना चालू कर दिया ना, ति पाखर भागते फिरेंगे देश को छोल के समझे नहीं इसके आगवाले पिछवाले सब उला देंगे यहां से बारतिय समाज यह ना सोचो हम लोग क्रांतिकारी हैं हमें को सत्ता और सासन का लोबनी परिवर्तन के लिए लगए हम हमारे अधिकार है हमारा देश है यहां से कब जाओगे पाखंडियो अजारों बर्स ह लोगे समझे नहीं मनुबादी नहीं है अब यह मनीबादी हो गए है और जितने बी जो सत्ता हम बैठे हैं जो कहते है युसस माज के लोग हैं मैंने कहा नहीं कि कौन है यह कमीशन खोल हैं हम मिशन पर काम करने वाले हैं यह कमीशन खोल जो हैं जो भीबन समाज के जो चेहरे दिखा रखे हैं इन्होंने समाज को भीकवा रखा इस भारत को भीकवा रखा है इनसे बचने की जरूरत है समझे मिशन वालों के स साथ चलो कमीशन वालों के साथ मत चलो इनका ध्यान रखिया तमाटर का रेट बहुत बढ़ गया इसको लेकि आप क्या कहेंगे टमाटर का रेट वाली है सरकार के आथ में जब टमाटर जब बहुत आधात महोँ रहा था तो सरकार कहह रहा है ने कि यह आप किसानों को लाब ह तो वही टमाटर दो रूपे गिलू है समझे ने उसके पास तनी भी स्तितिनी होती कि टेक्टर में भरके जाके कोल डिस्टोर या मार्कीट में जाके मंडी में बेका है वो इतना सत्ता कर देते हैं समझे फिर वहां से वैसे उड़ जाता है और वह जमाखोरों ने जो गुदा मनीवदे बना रहे हैं वहां रखे हैं समझे जह जो अंवाध तीन महीने लगाता है उस वसल को गाने में दो महीने लगाता है जब टमाटर तैयार होता उसका ठीक है और ये छे-साथ दिन एक हफ़ते में इनके गुदाम में परता ही वो दसगुना रेट बढा लेते हैं तो कोन है ये ये जो है मनुवादी इनकम मनीवादी विवस्ता पर कायम हो गये हैं मनुबाद की जो के बात है ना मनुबाद खतम हो गया अब यह मनी बादी लोग है जहां मनी दिखाई देती है उस पर यह सांप की तरह बैठ जाते हैं तो इन सब यह जहरेले जो सपोले है ना इनके लिए कह देना भारतिये जो है न नेवले भी तैयार हो गया इनके कर देंगे जल्दी दो हजार चौबिस के लोग सबस्वा चुनाब को लेकर आप क्या कहेंगे लोग सबस्वा चुनाब को मैं तो इतना ही कह सकता हूं कि भाई मेरे को तो विश्वास है नहीं जब तक EBM मसीन से चुनाब हो रहा है समझे मुझे लगता भारत बासियों को भ अपला चली रहा है EBM मसीन पर जब तक चुनाब होगा तो इस अमझे लिए लोगतांत्रिक चुनाब नहीं हो रहा है जनता के साथ खिलवाल हो रहा है बैलिट मसीन बैलिट पेपर पर जिद दिन चुनाब होगा उतने समझे कि लोगतांत्र बस सकता है सविदान बस सकता है ये देश बस सकता है तो बैलिट पेपर पर पूरे जुतने भी लोग अंदर सक देख रहे हैं बैलिट पेपर की आप ही मांग कर सकते हूं क्योंकि बेपक्षी पाइटिये सब दलाल हैं इनके साथ मिलमाट के खा रहे हैं इनने कोई दिक्कत नहीं है कि चाहे महंगाई कितनी बड़े कभी रोड पे नहीं आते हैं जो नोट बंदी हो कभी रोड पे नहीं आते हैं करोना काल में कुछ नहीं करा इनोंने और लड़े कोन इसके लिए जिस समाज के खिलाब बलकाते रहे हैं लोग कौन लोग ते जो करोना काल में आये कोरोना काल में उस सिख आये बलड होता है क्या मगर नहीं तो ये लोग पाखंडी है इतने भी लोग रहे हैं सभी जाती धर्म मजब सबको समान अधिकार मिले सबको जीने का अधिकार मिले और जो न्याय मिले सबको जिसके साथ भी हमले हो रहे हैं और जिसको सुरक्चा की ज़रुत है जो मांग रहा है सुरक्चा उसको सुरक्चा दो धोंगी और पाखंडियों को सुरक्चा मत दो जो चमतकार उनों ठंकी करते फिर रहे हैं ऐसे बाजीगर नमूने इनको देने से कुछ नहीं होगा इनमूनों से देश की मट्टी खराब हो दिये समझे विदेशों में जाके ढंका बजा रहे हैं वही 50 लोग वहां दिखाई देते हैं लंदन में वही आस्ट्रिलियम पचास लोग दिखाई देते हैं वही अमेरिका में समझे नहीं वही ढंका बजा लेते हैं वही दो तिरंगे लिए और कैरे ढंका बज गया मगर दंका वहाँ बज़ रहा है मिजोरंग में तो लंका बलगवादी भाई पता नहीं कितनी चर्चे जलवादी तुमने समझे नहीं तो अगर तुम्हें देश बचाना था तो वहाँ का एक होगे अमेरिका भाई आप चर्च में जाते ना मिजोरं में जो जल ली थी क्योंकि देश भी तुम्हारा मिजोरं भी तुम्हारा और वो जो चर्च जल ली थी वो भी तुम्हारी उसमें खड़े होते तो तुम्हीं खड़े होते और जलते आग लगते तो किसकी जलती तुम्हारी जलती देश की ज कहना है कि जनसेखर आजाद जी जो है उनको एक उनको सरक्षाबल मिलना चाहिए बने दिये हमारी श्राद